पढ़ेंगे Continents And Oceans. अब Continents क्या होते हैं, ओशंस क्या होते हैं, सारा कुछ हम लोग इस वीडियो में जानेंगे। ये आपका चैप्टर 16 हुई एसएसटी की है ना, Social Studies class 3 की। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट। सो डियर, हम लोग जानते हैं कि कॉन्टिनेंट और ओशंस की बात आती है तो Continents जिस पे हम लोग रहते हैं, लैंड मासेस, ओशंस जहाँ पे हमारा वाटर है, ठीक है, इसको हम लोग डिटेल्स में पढ़ेंगे। हम लोग जानते हैं कि जो अर्थ सरफेस है ना, अर्थ का जो सरफेस है जैसे जिस पे हम लोग रहते हैं, वो लगभग हमारा वाटर से कवर किए हुए हैं, ठीक है। कहने का मतलब ये बात थ्री बाई फोर्थ, वो मतलब फोर्थ में तो थ्री पार्ट्स हमारा, अ, कवर किए हुए हैं किस चीज़ से, वाटर से। That means कि हमारे वा-, हमारे अर्थ पे 70% वाटर है, है ना, जिसको हम लोग, अ, उस सरफेस को हम लोग ओशंस बोलते हैं, ठीक है। The large land masses, और जो लार्ज लैंड मासेस जहाँ पे लैंड है, ज़मीन है, अर्थ पे प्रेजेंट है, वाटर के अलावे, वाटर को छोड़कर, ठीक है, पानी को छोड़कर, उसी को हम लोग Continents बोलते हैं। आ गई बात समझ में? जहाँ पे वाटर है अर्थ पे, तो जैसे रि-, रिवर हो गया, सीज हो गए, ओशंस हो गए, तो सब मिलाकर हमारे जो, अ, अ, क्या बोलते हैं वाटर है ना, इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, ओशंस बोलते हैं। और कॉन्टिनेंट जहाँ पे लैंड मासेस है, उसमें पहाड़ वगैरह सारा कुछ आ जाता है, ठीक। तो चलिए अब हम इसके बारे में पढ़ेंगे, Continents और ओशंस के बारे में, हमारे वर्ल्ड का पूरा जो हमारा वर्ल्ड है। अब यहाँ पे आपको दिया गया कि फर्स्ट में कि क्या आपको से-, सेवन Continents होते हैं हमारे, तो सेवन Continents के नाम बताना है आपको कौन कौन सा होता है। तो चलिए हम लोग देखते हैं कौन कौन सा है। तो फर्स्ट हमारा एशिया, ठीक है। तो एशिया के बारे में पढ़ते हैं। एशिया जो होता है ना, सबसे लार्जेस्ट Continents है इन सातों में, ठीक है। Some of the world largest, uh, countries, जैसे कि कुछ हमारे वर्ल्ड में कुछ लार्जेस्ट कंट्री है, जैसे चाइना हो गया और इंडिया हो गया, जो कि कहाँ पे लोकेट करता है, एशिया में, ठीक है। हम लोग अगर दूसरे कॉन्टिनेंट में जाते हैं तो आपसे पूछे कि आप किस कॉन्टिनेंट से हैं, तो इंडिया वाले हम लोग क्या हम बोलेंगे, हम लोग एशिया, एशिया से हैं, ठीक है। एशिया जो है हाईएस्ट पॉपुलेशन पूरे कॉन्टिनेंट में सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन कहाँ पे है, एशिया में। Asia has many popular place for tourist. देखो टूरिस्ट के लिए यहाँ पे घूमने आने के लिए दूसरे जगह से लोग आते हैं यहाँ घूमने, अलग-अलग ज-, यहाँ पे है टूरिस्ट प्लेस, यहाँ पे बहुत सारे हैं एशिया में अलग-अलग जगह पे। हम इस पिक्चर को आइडेंटिफाई कर सकते हैं, आपको बताना है। यहाँ पे हेल्प बॉक्स भी दिया हुआ है कौन सा क्या है, ठीक है ना। तो माउंट फूजी, अ, आपका कौन सा है, एंगोक वॉट कौन सा है, तो ये आपका क्या है, चाइना वॉल है, और ये आपका माउंट फूजी है, ये आप जान रहे हो, थर्ड ऑप्शन है आपके। तो इस तरीका से नेक्स्ट आपका अफ्रीका की बात होती है, तो अफ्रीका क्या है, अफ्रीका हमारा सेकेंड लार्जेस्ट कॉन्टिनेंट होते हैं पूरे वर्ल्ड में। फर्स्ट हमारा एशिया, सेकेंड में जहाँ बात करते हैं तो हमारा कौन आ जाता है, अफ्रीका आ जाता है। इसको हम लोग फिजिकल फीचर्स के जा-, नाम से भी जानते हैं। यहाँ पे कहने का मतलब कि बहुत सारे, अ, वाइल्ड लाइफ है, वेराइटीज़ ऑफ वाइल्ड लाइफ यहाँ पे, मतलब जंगली जानवर का यहाँ पे बहुत सारा चीज़ है, बहुत सारे जंगली जानवर यहाँ पे पाए जाते हैं। Countries like South Africa, Egypt हो गया, नाइजीरिया हो गया, ये सब सब अफ्रीका में कहाँ पे सिचुएटेड है। ये सब जैसे कंट्री आपका साउथ अफ्रीका, इजिप्ट हो गया, नाइजीरिया, ये सब सब अफ्रीका में सिचुएटेड है। इस तरह का आपको वहाँ पे वाइल्ड जानवर मिलेंगे, जंगली जानवर आपको देखने को मिलेगा। अब बात करते हैं नॉर्थ अमेरिका का, तो नॉर्थ अमेरिका आपका थर्ड लार्जेस्ट कॉन्टिनेंट होते हैं पूरे वर्ल्ड में। फर्स्ट में एशिया, सेकंड में अफ्रीका, थर्ड में आपका नॉर्थ अमेरिका, ठीक है। ये यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका का यहाँ पे आपका the United State of America हो गया, कनाडा हो गया, मैक्सिको हो गया, ये तीन मेन कंट्रीज होते हैं नॉर्थ अमेरिका में, ठीक है। अमेरिका आपका नॉर्थ अमेरिका में ही आ जाता है, कनाडा, मैक्सिको, ये सब सब आपका कौन सा कॉन्टिनेंट में लाई करता है, नॉर्थ अमेरिका में, ठीक है। अब साउथ अमेरिका की बात करें तो साउथ अफ्रीका आपका फोर्थ लार्जेस्ट कॉन्टिनेंट होते हैं पूरे वर्ल्ड में। यहाँ पे डेंजेस्ट फॉरेस्ट है, डेंसेस्ट फॉरेस्ट, डेंसेट में कहने का मतलब घना, यहाँ पे जंगल जो है ना पूरे वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा घना जंगल यहीं पे पाया जाता है, जैसे अमेजॉन फॉरेस्ट, आप जान रहे हो इसमें कोई एक बार चला जाता है तो जल्दी निकल कर वापस नहीं आ पाता, क्योंकि इतना ज़्यादा घना है, इतना ज़्यादा चारों तरफ कहीं बहुत बड़ा जंगल है ये ना अमेजॉन फॉरेस्ट, ये आपका इसी कॉन्टिनेंट में लाई करता है। The forest is a home of variety of plants, और यहाँ पे अलग अलग तरह का प्लांट्स मिलेंगे, एनिमल्स मिलेंगे जो कि आप और जगह कहाँ कहीं नहीं मिलते हैं, ठीक है। कंट्रीज यहाँ पे ब्राज़ील हो गया, अर्जेंटीना हो गया, कोलंबिया हो गया, ये सब सब साउथ अमेरिका में ही सिचुएटेड होते हैं। बात करते हैं एंटार्क्टिका की, तो एंटार्क्टिका आपका हम लोग वाइट कॉन्टिनेंट के नाम से भी जानते हैं। वाइट कॉन्टिनेंट इसलिए क्योंकि यहाँ पे चारों तरफ बर्फ से ही है, स्नो पूरे साल यहाँ पे क्या रहता है, बर्फ से ही ढका रहता है। अंटार्कटिका जो है ओनली ऐसा कॉन्टिनेंट है पूरे वर्ल्ड में has no prominent human resident, मतलब यहाँ पे एक ऐसा कॉन्टिनेंट है जहाँ पे परमानेंट जो ह्यूमन है ना, यहाँ पे परमानेंट नहीं है। मतलब यो क्या करते रहे, कभी गए कभी नहीं, मतलब इस तरीका के एक परमानेंट, जैसे हम लोग कैसे अपने एशिया में इंडिया में परमानेंट है, लेकिन यहाँ पे परमानेंट ह्यूमंस नहीं सेटलमेंट होते हैं, उनका रेसिडेंट वहाँ परमानेंट नहीं है, ऐसा नहीं कि घर बना लिया, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। तो एक बात याद रखोगे, अंटार्कटिका एक ऐसा कॉन्टिनेंट है पूरे वर्ल्ड में जहाँ पे परमानेंट ह्यूमन का रेसिडेंट नहीं है, रेसिडेंट मतलब रहने का घर वगैरह। The continent the continent is a home to seal, penguins, whales, sea birds and many others animals. यहाँ पे कैसे किस चीज़ का, ये किनका घर है, सील का हो गया, पेंगुइन का हो गया, वेल्स हो गया, सी बर्ड्स हो गया, और भी बहुत सारे एनिमल्स यहाँ पे पाए जाते हैं। और ये हमारा फिफ्थ लार्जेस्ट कॉन्टिनेंट होते हैं पूरे वर्ल्ड। नेक्स्ट हम बात करते हैं यूरोप की, तो यूरोप आपका सिक्स लार्जेस्ट कॉन्टिनेंट होते हैं पूरे वर्ल्ड में। ये एक थर्ड मोस्ट पॉपुलेटेड कॉन्टिनेंट है, मतलब कि फर्स्ट में हमारा एशिया है, तो ये आपका थर्ड में आ जाता है जहाँ पे ज़्यादा पॉपुलेटेड एरिया है, कॉन्टिनेंट है, यहाँ पे ज़्यादा लोग रहते हैं। जैसे यूनाइटेड किंगडम हो गया, नॉर्वे हो गया, फ्रांस हो गया, जर्मनी हो गया, स्पेन हो गया, ये सब कुछ कंट्रीज़ हैं यूरोप में जो लोकेट करते हैं यूरोप में। अब बात करते हैं बाउंड्री के, तो boundary between the continent of Europe and the Asia is form mainly boundary water bodies. अब देखो जो हमारा एशिया है, है ना, एशिया हो गया और यूरोप हो गया, ये कॉन्टिनेंट जो है, ये दोनों कॉन्टिनेंट, इसका बाउंड्री किसके बीच में है कॉन्टिनेंट, यहाँ पे ज़्यादातर आप देखोगे माउंटेन हो गया, वाटर बॉडी से, बॉडी से घिरा हुआ है, उसके बीच में यहाँ पे कॉन्टिनेंट है।
आ, मतलब उसके दोनों के आप बीच में बीच में क्या है हमारा बाउंड्रीज में देखोगे तो पहाड़ हो गया, माउंटेन्स वगैरह और वाटर वगैरह होते हैं, उसी से बाउंड्रीज बना हुआ है। ये सब आपको एनिमल्स वगैरह ज़्यादातर वहीं पाए जाते हैं। अब बात करते हैं हम लोग ऑस्ट्रेलिया की, तो ऑस्ट्रेलिया हमारा कॉन्टिनेंट होता है जो कि लार्जेस्ट ज्योग्राफिकल रीजन है, जैसे कि ओशनिक, और जिसको हम लोग ओशनिया से भी नाम से जानते हैं, that also contain New Zealand, जिसमें न्यूजीलैंड हो गया, आइलैंड हो गया, जैसे कि पपुआ हो गया ये, और न्यू गिनी हो गया, ये दो आपका आइलैंड है इस कॉन्टिनेंट में। और ये हमारा कॉन्टिनेंट एक पार्ट होता है जो कि लार्जेस्ट ज्योग्राफिकल रीजन होता है, जहाँ पे लोग ज़्यादातर आप देखो कि इस तरीक़ा से एनिमल्स वगैरह देखने को आपको ज़्यादातर मिलेंगे, फॉरेस्ट वगैरह, है ना। अब हम लोग बात करते हैं ओशंस की, तो ओशंस हम लोग क्या होते हैं, ओशंस कहने का मतलब ये चीज़ भी जहाँ पे वाटर बॉडीज़ को हम लोग ओशंस बोलते हैं, और ह्यूज वाटर बॉडीज़ को ही हम लोग ओशंस बोलते हैं, जहाँ पे मेराइन लाइफ, मेराइन लाइफ मतलब कि जो ऐसे जानवर जो कि पानी में रहने वाले उनको हम लोग मेराइन लाइफ, उनका लाइफ जो होता है उनका मेराइन लाइफ हो गया, एनिमल्स हो गया, प्लांट्स हो गया जो कि वाटर के अंदर हो, तो ये सब सब वाटर के अंदर होते हैं। तो ये मेराइन लाइफ उनका सारा कुछ उसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे। तो देखो हमारे पास ओशंस जो है ना, ओशंस के बारे में भी यहाँ पे हम लोग पढ़ने वाले हैं। तो फर्स्ट हमारा ओशंस है pacific oceans. अब देखो ये जो लार्जेस्ट होता है और डीपेस्ट ओशंस है पूरे वर्ल्ड में, सबसे ज़्यादा बड़ा ओशंस है और डीपेस्ट मतलब गहरा इसमें है। ये लगभग थर्टी परसेंट अर्थ सरफेस का कवर किए हुए हैं, ठीक है। Surrounded most of the continent except, और या इसके चारों तरफ यूरोप हो गया और अफ्रीका हो गया, ये कॉन्टिनेंट इसके चारों तरफ सराउंडेड है, ठीक है। चारों तरफ आपको देखने को मिलेगा यही कॉन्टिनेंट। दूसरा ओशंस हमारा एटलांटिक ओशियन है। एटलांटिक ओशियंस ये आपका किस चीज से, किस चीज़ से घिरा हुआ है, यूरोप, अफ्रीका, नॉर्थ अमेरिका और साउथ साउथ अमेरिका से घिरा हुआ है ये आपका ओशंस, ठीक है। इसके चारों तरफ ये जो कर, आपको कॉन्टिनेंट का नाम बताया, ये कॉन्टिनेंट से ये घिरा हुआ है, ठीक है। बात करते हैं इंडियन ओशंस के, तो इंडियन ओशंस आप जानते हो, इंडियन ओशंस अफ्रीका, एशिया और ऑस्ट्रेलिया और एंटार्क्टिका से घिरा हुआ है। It is only the ocean that is named after country. ये एक ऐसा ओशन है जो कि कंट्री के नाम से पड़ा है, कंट्री के नाम के बाद पड़ा है, ठीक है। जैसे इंडिया है, इंडिया हमारा कंट्री है, तो इसके बाद फिर ये हम लोग इंडियन ओशंस के नाम से इसको हम लोग जानते हैं, ठीक है। आर्टिक ओशन हमारा, आर्टिक ओशन जो होता है स्मॉलेस्ट ओशन है, पूरे वर्ल्ड में सबसे छोटा ओशन होता है। अब इस ओशन में बहुत सारे फ्लोटिंग आइस होते हैं, मतलब फ्लोटिंग आइस कहने का मतलब कि यह बर्फ़ है, इस पर बहुत ज़्यादा बर्फ़ घिरा हुआ रहता है, बर्फ़ इस पर ऊपर में रहते हैं जो कि फ्लोट करते रहते हैं इस पर बर्फ़, क्योंकि ये आर्टिक ओशन वहाँ पे बहुत ज़्यादा ठंड होते हैं, जिसको हम लोग आइस बॉक्स बोलते हैं, है ना। जैसे कि ये आपको दिखाई दे रहा है, ये आइस बॉक्स हो गया, ये एक्चुअल में पहाड़ नहीं है, ये क्या है, यहाँ पे आइस है जो कि फ्लोटिंग आइस होता है, इधर उधर मूव करते रहता है।
हमारा लास्ट ओशन है साउदर्न ओशन। साउदर्न ओशन जो कंसीडर किया गया फिफ्थ ओशन के बारे में, और southern portion of the Pacific, और इसमें देखेंगे साउदर्न पोर्शन हमारा इसका कौन सा पोर्शन है, पैसिफिक हो गया, अटलांटिक हो गया, इंडियन ओशन, ये सब मिलाकर एक हमारा साउदर्न ओशंस बनाता है। मतलब Pacific Ocean, Atlantic Ocean, Indian Ocean, ये सब सब आपस में मिलने के बाद क्या बोलते हैं इसको, साउदर्न ओशंस बोलते हैं, ठीक है। ये हमारा एंटार्क्टिका में लाई करता है और इसको हम लोग एंटार्क्टिक ओशंस के नाम से भी जानते हैं। आई होप कि आपको चैप्टर समझ में आया होगा। इसका क्वेश्चन आंसर कर।